दोस्तों, इस टॉर्च को मैंने लगभग एक महीने पहले ही परचेज किया है और ये एक ब्रांडेड कंपनी की टॉर्च है। मैंने इस टॉर्च को ये सोच के लिया था, ये ब्रांडेड कंपनी की टॉर्च है तो इसका सब कुछ ठीक होगा, यानी इसका लाइट, इसका बैटरी बैकअप, ये सब कुछ ठीक होगा। लेकिन मैं आपको बता दूं, इसका लाइट तो चलो ठीक है, लेकिन इसका बैटरी बैकअप बहुत ही घटिया है। इस बैटरी को फुल चार्ज करने में लगभग डेढ़ से दो घंटा लगता है, लेकिन इसका बैटरी चार्ज बहुत ही जल्दी ख़त्म हो जाता है, जिससे कि हमें काफ़ी परेशानी होती है। तो आज हम लोग अपने इस टॉर्च के बैटरी बैकअप को लगभग दस गुना बढ़ाएंगे, यानी इसमें हम एक ऐसा जुगाड़ फिट करेंगे कि एक दिन चार्ज करने के बाद लगभग दस दिनों तक हमें इस टॉर्च को चार्ज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ऐसा नहीं है कि आपके पास केवल इसी तरह का टॉर्च है तो ही आप बैटरी बैकअप बढ़ा सकते हैं। आपके पास चाहे किसी भी तरह का टॉर्च हो, उसका बैटरी बैकअप आप दस गुना बढ़ा सकते हैं। तो आपके पास जो भी टॉर्च है उस टॉर्च को पहले आप खोल लीजिए। देखिए, इस टॉर्च में तीन स्क्रू दिया है। सबसे पहले हम इन तीनों स्क्रू को खोल लेते हैं। तीनों स्क्रू खोलने के बाद इसके बॉडी कवर को हम इस तरह से हटा देंगे। इस टॉर्च का कवर हटाने के बाद यहीं से आपको पता चल जाएगा कि इसका बैटरी बैकअप इतना ख़राब क्यों है। इस टॉर्च में जो बैटरी लगा है मात्र 400 सौ एम एच का है, इसी की वजह से इस टॉर्च का बैटरी बैकअप बहुत ही ख़राब है। तो हमें क्या करना है, इस टॉर्च की इस बैटरी को ही यहाँ से चेंज कर देना है। सबसे पहले हम ये चेक कर लेंगे, यदि हम इस बैटरी को यहाँ से चेंज करते हैं तो इसके जगह पे हम कौन सी बैटरी फिट करेंगे। तो देखिए, ये है मेरे पास लिथियम आयन बैटरी। ये लिथियम आयन बैटरी मार्केट में आपको 40 से 45 रुपए में बड़ी आसानी से मिल जाएगी। इस लिथियम आयन बैटरी का नंबर है 18650, जो कि 3.7 वोल्ट और 3000 एम एच की है। तो आप समझ सकते हैं कि मेरे इस टॉर्च में जो बैटरी लगी है मात्र 400 एम एच की है और ये लिथियम आयन बैटरी 3000 एम एच की है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जब हम इस बैटरी को अपने इस टॉर्च में लगाएंगे तो हमारे इस टॉर्च का बैटरी बैकअप कितना बढ़ जाएगा। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि लिथियम आयन बैटरी इस टॉर्च में फिट होगा या फिर नहीं होगा। यहाँ पर जो बैटरी लगाने का जगह दिया है वो जगह इस लिथियम आयन बैटरी को लगाने के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो इस बैटरी को इसमें लगाने के लिए हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है। ये जो काली वाली बैटरी है इसमें दो तार लगे हैं, एक रेड है जो कि प्लस है, ब्लैक वाला माइनस है। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों तार को इस बैटरी से हटाकर और लिथियम आयन बैटरी में प्लस माइनस के हिसाब से जोड़ देंगे।
लिथियम आयन बैटरी में जो प्लस का पॉइंट होता है वो इस साइड होता है। देखिए एक कैप जैसा है और उस कैप में जगह जगह छेद होता है और दूसरे साइड बिल्कुल प्लेन होता है। तो जिस साइड प्लेन होगा वो माइनस होता है और जिस साइड में कैप होगा यानी जिसमें जगह जगह छेद होगा वो प्लस होता है। तो हमें इसी हिसाब से इसमें सोल्डरिंग कर लेना है। अब हम इसे जला कर देखते हैं कि ये काम कर रहा है कि नहीं। देखिए ये सही प्रकार से जल रहा है, हालांकि अभी बैटरी चार्ज नहीं है इसलिए थोड़ा सा धीमा जल रहा है। कोई बात नहीं, इस बैटरी को लगाने के बाद इसे हम चार्ज कर देंगे तो हमारे टॉर्च की रोशनी बिल्कुल तेज हो जाएगी। यदि आपके पास डबल साइड टेप है तो इस बैटरी के चारों तरफ आप डबल साइड टेप लगा दीजिए ताकि ये बैटरी कहीं इधर उधर हिले नहीं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमने अपने इस टॉर्च की बैटरी को चेंज कर दिया है। अब हमारे इस टॉर्च का बैटरी बैकअप लगभग 10 गुना तक बढ़ गया है, क्योंकि इस टॉर्च में जो पहले बैटरी लगी थी वो मात्र 400 एम एच की थी और जो हमने अभी बैटरी लगाया है वो 3000 एम एच की है। और ये तरीका आप किसी भी टॉर्च में अपना सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपके पास केवल इसी तरह का टॉर्च हो तो ये तरीका काम करेगा, ऐसा नहीं है। हालांकि आप पहले चेक कर लीजिए कि लिथियम आयन बैटरी आपके टॉर्च में फिट बैठती है कि नहीं। तो ये जुगाड़ कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और जुगाड़ वाली video में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।